एक एग्जॉस्ट का नोट भी सुन लेते हैं। के ऊपर आपको पूरी फाइबर देखने को मिलती है, E20 का सपोर्ट भी मिलता है, पूरा डिजिटल देखने को मिल रहा है पहली बात। दूसरी प्राइसिंग जो आपको देखने को यानी कि एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये। और आप हमारे चैनल AutoTechInfo पर नए हैं तो चैनल। सो गाइस ये रही आपके सामने all new Honda Hornet 2.0 का matte axis grey metallic colour आपके सामने खड़ा हुआ है। आज की इस वीडियो में हम लोग ये कवर करने वाले हैं कि इस बाइक के क्या क्या फीचर्स कंपनी ने दे रखे हैं, कैसी परफॉर्मेंस मिलती है आपको और इसके पैनल्स वगैरह की क्वालिटी कैसी है और कितने रुपए की इसकी प्राइस आपको देखने को मिलेगी ऑन रोड Kanpur Uttar Pradesh में। आज की इस वीडियो में सब कुछ कवर करने वाले हैं, तो इस वीडियो में बने रहें। सो हेलो गाइस, मैं आदित्य स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AutoTechInfo में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। सो, चलिए दोस्तों, सबसे पहले अगर फ्रंट से स्टार्ट कर लिया जाए तो इस बाइक में आपको मल्टीपल कलर्स मिल जाएंगे, लेकिन आपके सामने जो खड़ा हुआ है इसका है matte axis grey metallic colour, जो कि देखने में काफ़ी शानदार लगता है। इसकी आप फ्रंट की हेडलाइट अगर चेक करते हो तो यहाँ पर आपको पूरा स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का सेटअप कंपनी ने दे रखा है, जिसको अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर होंडा की एक बैजिंग मिल जाती है व्हाइट कलर में और एलईडी बेस्ड टर्न इंडिकेटर है जिनमें आपको हैजार्ड भी देखने को मिलता है। अगर मैं एलईडी बेस्ड टर्न इंडिकेटर जो दे रखे हैं इनकी क्वालिटी दिखाऊं आपको तो ये आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी के देखने को मिलते हैं, हल्के से ही बिल्कुल फ्लेक्सिबल हैं। बाकी नंबर प्लेट लगाने का ऑप्शन यहाँ पर आपको मेटल बॉडी का दे दिया कंपनी ने और फ्रंट की जो इसकी हेडलाइट है ये आपको पूरी एलईडी बेस मिलती है। जैसे ही मैंने इग्निशन ऑन करी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी जो यहाँ पर डीआरएल दे रखी है ये ऑन हो चुकी हैं। फ्रंट में डीआरएल भी देखने को मिलती है और पूरी हेडलाइट भी देखने को मिलती है। फ्रंट में इस तरफ आता हूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं गोल्डन कलर के यूएसडी सस्पेंशन, जो कि फ्रंट के मामले में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं। रिफ्लेक्टर भी एक आपको यहाँ पर मिल जाता है। मडगार्ड की क्वालिटी कैसी आपको दे रखी है तो आप यहाँ पर देख सकते हो, काफ़ी अच्छी फाइबर की प्लास्टिक का क्वालिटी का यूज़ किया गया है, यहाँ पर काफ़ी अच्छी फाइबर दे रखी है। और इस बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है और फ्रंट में 276 mm की यहाँ पर आपको डिस्क देखने को मिलती है बड़ी सी। और सबसे अच्छी बात क्या लगती है आपको होंडा में, यहाँ पर आपको निशिन के कैलिपर दे रखे हैं जो कि कैलिपर के मामले में काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। फ्रंट में कंपनी ने यहाँ पर आपको एमआरएफ कंपनी का एक ट्यूबलेस टायर दिया है, जिसके सेक्शन के बारे में बात करते हैं अगर हम लोग तो यहाँ पर आपको 110 बाय 70 सेक्शन का टायर मिल जाता है, 17 इंचेस के कुछ इस पैटर्न के यहाँ पर आपको एलॉय व्हील मिलेंगे, जिनका पैटर्न देखने में काफ़ी ज़बरदस्त है। और यहाँ पर आपको ग्रे कलर की, सिल्वर कलर की यहाँ पर आपको पट्टी टाइप में भी देखने को मिलती है इसके एलॉय व्हील के ऊपर में। इंजन की तरफ अगर आप चलोगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा सिल्वर और हल्का सा ब्लैक के टचअप में इंजन मिल जाता है। कोई भी इनिशियल आपको किक देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप रियर ब्रेक की क्वालिटी को देखोगे तो यहाँ पर आपको इसकी भी क्वालिटी मेटल में देखने को मिलती है और ज़्यादा ये हिल वगैरह नहीं रहा है, इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलेगी। बाकी अगर आप इस तरफ पे देखते हो आके तो यहाँ पर आपको जो फुटपैक्स वगैरह हैं इनकी क्वालिटी भी काफ़ी सही मिलती है। यहाँ पर रबर है और ये आपको एल्यूमिनियम बेस देखने को मिलते हैं जो कि एडजस्टेबल है कुछ इस तरीके के। पील एंड फुटरेस्ट की क्वालिटी भी आप देख सकते हो एल्यूमिनियम में देखने को मिलती है। और ये जो इसका आपको मफलर देखने को मिल रहा है ये आपको एक मेटल पार्ट में देखने को मिलता है, आप यहाँ से सुन सकते हो। और एग्जॉस्ट कुछ छोटा तरीके से कुछ ऐसा आपको देखने को मिलता है। रियर में कंपनी ने यहाँ पर मोनोशॉक का यूज़ किया गया है रियर सस्पेंशन में, जो कि रेड कलर के आप देख सकते हो। इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी आपको। बाकी यहाँ पर आपको एक मड फ्लैप देखने को मिलता है और रियर में यहाँ पर ग्रे और हल्के से वाइट में आपको ग्राफिक्स मिल जाएंगे।
स्पीड मिल जाते हैं आपको ग्रैब हैंडल्स और एक्स फैक्टर शेप की आपको यहाँ पर टेल लाइट देखने को मिलती है। रियर से भी काफ़ी बल्कि सी लुक आती है। बाकी यहाँ पर अगर आप देखोगे होंडा की बैजिंग, वही सेम आपको टर्न इंडिकेटर, रिफ्लेक्टर और मडगार्ड आप देखोगे तो इसकी क्वालिटी भी आप देखो बिल्कुल हिल नहीं रहा। ये देखो आप, रियर का टायर काफ़ी मोटा लगता है देखने में, 140 सेक्शन का मिलने वाला है, 17 इंचेस के अलॉय व्हील के साथ में। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखोगे रियर से तो आपको मैंने बताया 220 mm की यहाँ पर आपको डिस्क भी एक देखने को मिलेगी। इस तरफ चलता हूँ तो यहाँ पर दिखाता हूँ तो यहाँ पर आपको एक मेटल में साड़ी गार्ड मिलता है जिसमें यहाँ पर आपको फाइबर की कवरिंग भी देखने को मिलेगी। सेम फुटरेस्ट आपको इस तरफ भी देखने को मिल रहा है। 5 गियर बॉक्स का सिस्टम देखने को मिल जाता है, साइड स्टैंड कट ऑफ मिल जाता है। टैंक की तरफ चलें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको होंडा की बैजिंग है और E20 का सपोर्ट भी मिलता है, यानी कि जो अब फ्यूचर में E20 वाला फ्यूल आएगा उससे भी रन करने के लिए ये बाइक बिल्कुल रेडी है। 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ में इसका टैंक आपको देखने को मिलता है और टैंक ऊपर आपको पूरी फाइबर देखने को मिलती है। आप देख सकते हो ये सब स्टिकर यहाँ पर hornet 2.0 के केवल होंडा का 3D लोगो है। सिल्वर टाइप में यहाँ पर क्रोम भी देखने को मिलता है। इसकी क्वालिटी आप देखो तो ये भी मतलब काफ़ी अच्छी फिट एंड फिनिश है, बिल्कुल ही मतलब हिल नहीं रहे हैं। मतलब इसकी फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी आपको मिलेगी। है तो सब फाइबर, लेकिन मतलब इसकी फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी, जिससे ये बिल्कुल भी हिल वगैरह नहीं रहे हैं। बाकी रिफ्लेक्टर आपको मैंने जैसा बताया था, इंजन काउल आपको देखोगे तो कुछ ऐसा, इसकी क्वालिटी मुझे थोड़ी सी लगी, ये थोड़ा सा हिल रहा है, लेकिन आप यहाँ पर मेटल की फिनिशिंग देखोगे तो ये मतलब वैसा नहीं है, लेकिन ये हिल रहा है थोड़ा सा, इसमें ये आपको देखने को मिलता है। बाकी मीटर कंसोल की चल, तरफ चलने से पहले आपको बार हैंडल दिखा दूँ, सिल्वर की मिलेगी। की देखो आप, होंडा की बैजिंग नॉर्मल से की मिलती है, वही जो अपनी लीवो एसपी सब में मिलती है वही वाली की इसमें मिल रही है। उसी के साथ में स्विचेस के बारे में बात करी जाए तो हाई बीम का, लो बीम का स्विच है, पासिंग का स्विच है, टर्न इंडिकेटर का स्विच यहाँ पर मिलेगा। और हॉर्न सुनो आप, यहाँ पर आपको मिल जाते हैं बार एंड्स और क्लच वगैरह का आपको मैट मल्टीप्लेस वाला क्लच मिल जाता है। साइड में का पैटर्न भी यहाँ से आप चेक कर सकते हो। इस तरफ आपको इंजन किल का स्विच, एक हैजार्ड का स्विच और एक आपको यहाँ पर शेल्फ का स्विच देखने को मिलता है। एक्सेलेरेटर फ्रंट ब्रेक का लीवर। मीटर कंसोल देखो आप पूरा डिजिटल देखने को मिल रहा है पहली बात। दूसरी बात यहाँ पर आप देखो बड़ा सा एक आरपीएम मीटर है, एक बड़े अक्षरों में स्पीडोमीटर है। यहाँ पर आपको डिजिटल क्लॉक भी देखने को मिल रही है। गियर पोजीशन इंडिकेटर है, आरपीएम मीटर तो मैंने बता ही दिया ऊपर है। बाकी टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ पर भी देखने को मिलते हैं। गियर पोजीशन इंडिकेटर यहाँ पर है, एबीएस की लाइट है, side stand engine cut off है और बाकी पासिंग की लाइट मिल जाती है, चेक इंजन की लाइट है। बाकी यहाँ से आप इसको एडजस्ट वगैरह भी कर सकते हैं, total, trip meter, A B और बैटरी वोल्टेज, इतना कुछ यहाँ से आप इसको सेट वगैरह भी कर सकते हो। तो मतलब मीटर कंसोल पूरा डिजिटल है, काफ़ी सही आपको देखने को मिल जाता है। और दोस्तों मैं अगर आपको बताऊं तो इसमें आपको 795 mm की सीट हाइट मिल जाती है, जो कि आप देख सकते हो। मैं भी आराम से इस बाइक को राइड कर रहा हूं। और 167 mm की यहाँ पर कंपनी ने इसमें ग्राउंड क्लियरेंस दे रखी है, तो मतलब ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी सही आपको देखने को मिलेगी, सीट हाइट भी काफ़ी सही है। आप इस बाइक को कंफर्टेबली राइड वगैरह कर सकते हो।
इनकी हाइट भी आप देख सकते हो कुछ ऐसी आ रही है, यहाँ पर देख सकते हो आप, इनके भी पैर मतलब आराम से आ जा रहे हैं, कंफर्टेबली राइड ये भी कर सकते हैं बाइक को। अब चलते हैं दोस्तों इसके इंजन की तरफ, कैसा इसमें कंपनी ने इंजन दे रखा है। सो चलिए गाइज अब इसके इंजन के बारे में बात करते हैं, जहां से इसकी परफॉर्मेंस निकल के आने वाली है। तो इसमें आपको देखने को मिलता है 184.4 सीसी का एक air cooled four stroke SI engine Honda की तरफ से आने वाला, जिसकी पावर के बारे में बात करिए 17.26 पीएस की मैक्सिमम पावर रिलीज करने वाला है 8500 आरपीएम पर। बाकी 16.1 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको देखने को मिलता है 6000 आरपीएम पर, यानी कि जो इस बाइक का पावर फिगर है काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। Mileage के बारे में बात करिए तो ये इंजन आपको आराम से 40 के तक की Mileage दे देगा। बाकी आपकी राइडिंग के ऊपर डिपेंड करता है और बाइक की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। उसी के साथ में दोस्तों कुछ यही आपको इससे स्पेसिफिकेशन वगैरह देखने को मिलती है। तो इसकी प्राइसिंग जो आपको देखने को मिल जाती है one lakh sixty five thousand rupees की देखने को मिलेगी, यानी कि एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये ऑन रोड Kanpur Uttar Pradesh में। और इस प्राइस पॉइंट में आपको एक सौ अस्सी सीसी सेगमेंट की बाइक मिल रही है इतने अच्छे लुक के साथ में, तो काफ़ी सही प्राइस पॉइंट है। बाकी जो प्राइसिंग का आइडिया आप रफ ही रखिएगा, क्योंकि हर जगह का जो प्राइस है अपना अलग अलग होता है। चलिए गाइज अब इसका एक एग्जॉस्ट का नोट भी सुन लेते हैं। ऑन करते हैं अगर इंजन की इंजन की नॉइस अगर सुनी जाए तो कुछ ऐसा आपको इसमें एग्जॉस्ट का नोट देखने को मिलेगा। बाकी आप हमें कमेंट में भी बता सकते हैं आपको इसका एग्जॉस्ट का नोट कैसा लगा। सो दोस्तों Showroom Address आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा, आप यहाँ से आके होंडा की लाइनअप में किसी भी बाइक को परचेज वगैरह कर सकते हैं। तो कुछ यही थी इसके ओवरऑल वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और आप हमारे चैनल AutoTechInfo पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम लोग ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो Kanpur से लाते रहते हैं। Thanks for watching.